दोस्तों, इस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं आज के दिन मार्केट में आपको काफी अच्छा गैप डाउन देखने को मिला, फिर यहां पर शॉर्ट कवरिंग आई और यहां पर अगर क्लोजिंग की बात करें तो मार्केट के क्लोज होने के ठीक एक घंटे पहले हमें यहां पर बाजार में काफी अच्छी रिकवरी देखने को मिली है। तो इस रिकवरी की क्या वजह है और साथ ही साथ RBI की तरफ से ठीक 15 मिनट पहले बाजार के ऊपर एक बड़ी अपडेट्स निकल कर आ रही है जिसका इंपैक्ट कल के दिन भी आपको मार्केट में देखने को मिल सकता है। जैसा कि आपको पता है कि RBI की मॉनेटरी पॉलिसी की मीटिंग आज से स्टार्ट हो चुकी है, जिसके आउटकम्स हमें 8 जून के दिन सुबह 10 बजे से लेकर 11 बजे के बीच में आते हुए देखने को मिलेंगे। लेकिन अभी RBI की मीटिंग के दौरान जो भी अपडेट्स हमें मार्केट में आते हुए देखने को मिलेगी उसके कारण आपको मार्केट भी पूरी तरीके से अनसर्टेन देखने को मिलेगा। तो हर एक अपडेट पर आपको नजर बनाए रखनी है और साथ ही साथ Telegram Channel को जरूर ज्वाइन कर लेना है। Telegram Channel पर आज के दिन भी मैंने आपको मार्केट के ओपन होने के पहले बता दिया था कि आज आपको मार्केट ओपन नेगेटिव देखने को मिलेगा और वापस आपको यहां पर शॉर्ट कवरिंग देखने को मिली थी। बात करें कि मार्केट में आज के दिन आखिरी एक घंटे में आपको यहां पर मार्केट में रिकवरी क्यों देखने को मिले, तो अगर आप यहां पर देखेंगे तो ग्लोबल मार्केट जिस प्रकार से आज के दिन ओपन हुआ है, डो जोन्स फ्यूचर की बात करें तो यहां पर काफी अच्छी रिकवरी हमें अभी भी देखने को मिल रही है और इसी से यहां पर एक क्लियरली इंडिकेशंस मिल रहे हैं कि शाम को जब यूएसए का बाजार ओपन होगा, जब डो जोन्स नैस्डैक ओपन होगा तो हमें काफ़ी अच्छी एक गैप अप ओपनिंग वहां पर देखने को मिल सकती है। तो इसी कारण से आज के दिन हमें मार्केट में एक काफ़ी अच्छी रिकवरी एंड मूवमेंट पर देखने को मिली है। चलिए अब बात कर लेते हैं 15 मिनट पहले जो यहां पर RBI की मॉनेटरी पॉलिसी जो यहां पर कंडक्ट होते हुए हमें देखने को मिल रही है उसमें क्या बड़ी अपडेट निकल कर आ रही है। फाइनल आउटकम्स तो हमें 8 जून के दिन ही आते हुए देखने को मिलेंगे, लेकिन कुछ बड़े इकोनॉमिस्ट की बात करी जाए तो यहां पर जो 15 इकोनॉमिस्ट का पोल यहां पर किया गया है और उस पोल के अंदर जब इंटरेस्ट रेट को हाई करने की बात करी गई है तो यहां पर इन 15 इकोनॉमिस्ट का मानना है कि यहां पर RBI इस बार यानी कि जो मई मंथ की जो यहां पर मॉनेटरी पॉलिसी के जो यहां पर आउटकम्स आने वाले हैं उसमें 40 बेसिस पॉइंट से इंटरेस्ट रेट को हाइक कर सकता है। तो अगर यहां पर इंटरेस्ट रेट को अगेन हाई किया जाता है तो कहीं ना कहीं मार्केट के ऊपर आपको वॉलेटिलिटी काफी ज्यादा देखने को मिलने वाली है। अगर ग्लोबल बैंक की बात करें तो ड्यूश बैंक का मानना है कि यहां पर जो RBI की मॉनेटरी पॉलिसी की मीटिंग हमें देखने को मिल रही है उसमें हमें जो इंटरेस्ट रेट है वो 50 बीसीएस पॉइंट से हाइक होते हुए देखने को मिल सकती है। तो यहां पर सभी के व्यू अलग-अलग निकल कर आ रहे हैं, लेकिन किसी ने भी यहां पर यह नहीं करा है कि RBI की तरफ से जो इंटरेस्ट रेट को हाइक करने की बात है उसे इस मीटिंग के दौरान अवॉइड किया जाएगा। सभी का मानना है कि यहां पर इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने के लिए RBI यहां पर स्ट्रिक्ट एक्शंस लेने वाला है और इसी के साथ में जो इंटरेस्ट रेट के यहां पर हाइक करने की बात करी जा रही है उसी के साथ में जो मई मंथ के इन्फ्लेशन के नंबर्स आने वाले हैं वो भी पिछले 8 साल के पिक पर आने की एक्सपेक्टेशन से। तो अगर इन्फ्लेशन के नंबर अगेन यहां पर इतने ज्यादा हाइक निकल कर आते हैं तो कहीं ना कहीं RBI की तरफ से स्ट्रिक्ट एक्शंस ली जाएगी।
साथ ही साथ यहाँ पर आप देख सकते हैं आज ही के दिन आई एक और रिपोर्ट के अनुसार RBI मार्केट से पूरी तरीके से लिक्विडिटी को खत्म करना चाहता है और उसी को लेकर यहाँ पर कंसर्न अब हमें देखने को मिल रहा है। लिक्विडिटी को खत्म करके ही यहाँ पर जो इन्फ्लेशन है उस पर कंट्रोल किया जा सकता है और अगर ऐसा होता है तो कहीं ना कहीं बाजार पर हमें अगेन एक बड़ा प्रेशर आते हुए देखने को मिलने वाला है। तो बाजार की हर एक अपडेट पर आपको नजर बनाए रखनी है। इसी के साथ में एक पॉजिटिव news भी यहां पर मार्केट के लिए निकल कर आ रही है। जैसा कि आपको पता है कि RBI की मीटिंग तो यहां पर एक बड़ा कंसर्न बनी हुई है ही, लेकिन साथ ही साथ जो क्रूड ऑयल के प्राइसेस और ब्रेंट ऑयल के प्राइसेस में भी लगातार हमें तेजी देखने को मिल रही है, वो भी एक मार्केट के लिए बहुत बड़ा कंसर्न बना हुआ है। तो यहाँ पर इंडिया ने जो एक बहुत बड़ी यहाँ पर अपडेट डिक्लेयर करी है कि वो यहाँ पर रशिया से बात कर रहा है यहाँ पर ऑयल को इंपोर्ट्स करने के लिए। जैसा कि आपको पता है कि इंडिया अभी रशिया से डिस्काउंटेड प्राइस पर जो ऑयल है वो उसको इंपोर्ट कर रहा है, तो उसे और इंक्रीज करने के लिए यहाँ पर बात करी गई है। तो काफ़ी बड़ी अपडेट्स हमें यहाँ आते हुए देखने को मिल रही है और अगर यहाँ पर ये जो मीटिंग है ये अगर सक्सेस हो जाती है तो डेफिनेटली ये हमारी कॉर्पोरेट्स कंपनीज के लिए काफ़ी बड़ी news हो सकती है। आप देख सकते हैं India is looking to double down on its Russian oil imports with state own refiners. तो यहाँ पर काफ़ी अच्छी news हमें ये आते हुए देखने को मिल रही है। तो ओवरऑल मार्केट के लिए जो भी बड़े आउटकम्स रहेंगे वो मैं आपको टाइम टू टाइम प्रोवाइड करता रहूंगा। आज के दिन जो आपको मार्केट में रिकवरी देखने को मिली, ये रिकवरी अभी भी सस्टेनेबल नहीं है। सिर्फ डो जोन्स फ्यूचर्स के अंदर जो हमें गैप अप ओपनिंग देखने को मिली, लगभग 200 पॉइंट से यहाँ पर रिकवरी देखने को मिली, उसी के कारण आज के दिन हमारे मार्केट में भी यहाँ पर रिकवरी हमें देखने को मिल रही है। हालांकि आज लेट नाइट जो भी मार्केट के सेंटीमेंट निकल कर आएंगे कल के मार्केट को लेकर, वो आपको मैं यहाँ पर अलर्ट कर दूंगा। अभी तक अगर आपने बस YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो YouTube चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, ताकि हर एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए स्टे कनेक्टेड, स्टे अपडेटेड।